हेलो स्टूडेंट्स तो हम क्षितिज गद्य खंड की पुनरावृत्ति हम कर रहे थे और पाठ तेरह, मानवीय करुणा की दिव्य चमक। तो मानवीय करुणा की इस दिव्य चमक में हमने सर्वप्रथम मुख्य बिंदुओं पर हमने प्रकाश डाला था कि हमें ये मुख्य बिंदु याद रहने चाहिए, फिर इसके अंतर्गत क्या आता है उन बातों पर भी हमने विचार किया था। तो देखिए, पहला मुख्य बिंदु फादर का स्नेहमय व्यक्तित्व, दूसरा परिमल के सदस्य के रूप में, तीसरा फादर का पारिवारिक जीवन, चौथा फादर बुल के भारत में अपनत्व भरा व्यक्तित्व और फादर की मृत्यु और अंतिम संस्कार। तो ये कुछ हमारे छह मुख्य बिंदु थे जिसके अंतर्गत सारा पाठ हमारा समाहित हो जाता है। तो आइए अब हम प्रश्न उत्तर, महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी प्रश्न उत्तरों पर प्रकाश डालें। क्यों? क्योंकि यह प्रश्न अधिकतर परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो देखिए, महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी प्रश्न उत्तर में पहला प्रश्न है कि फादर की उपस्थिति देवदार की छाया जैसी क्यों लगती थी? तो पहले प्रश्न का उत्तर तो देखिए, फादर परिमल की गोष्ठी में सबसे बड़े माने जाते थे और वे सबके साथ पारिवारिक रिश्ता बनाकर रखते थे। और सबसे बड़ी बात यह थी कि वे सबके घरों में उत्सवों और संस्कारों पर पुरोहित की भांति उपस्थित रहते थे। हर व्यक्ति उनसे स्नेह और सहारा प्राप्त करता था। वात्सल्य तो उनकी नीली आँखों में तैरता रहता था। इस कारण सबको उनकी उपस्थिति देवदार की छाया के समान प्रतीत होती थी। दूसरा प्रश्न है, फादर बुल्के भारतीय संस्कृति की एक अभिन्न अंग हैं। ठीक है, कि नहीं आएगा ये, भारत, फादर बुल्के भारतीय संस्कृति के आएगा यहाँ पर, के एक अभिन्न अंग है, किस आधार पर ऐसा कहा गया है? तो देखिए, दूसरे प्रश्न का उत्तर है कि जो फादर कामिल बुल्के भारतीय संस्कृति के अभिन्न अंग थे, उन्होंने भारत में रहकर स्वयं को पूरी तरह भारतीय बना लिया। जब उनसे पूछा गया कि क्या आपको अपने देश की याद आती है, तो उन्होंने छूटते ही उत्तर दिया, मेरा देश तो अब भारत है।
फादर भारतीय मिट्टी में रच बस गए। उन्होंने यहाँ रहकर रामकथा के उद्भव और विकास पर शोध कार्य किया। उन्होंने हिंदी सीखी ही नहीं, बल्कि अंग्रेज़ी हिंदी का सबसे अधिक प्रामाणिक कोश तैयार किया। वे यहाँ के लोगों के उत्सवों और संस्कारों पर अभिन्न सदस्य के रूप में उपस्थित रहते थे। वे सचमुच भारतीय संस्कारों में खो चुके थे। देखिए, उत्तर किस तरह से प्रेजेंट करना है, क्या उस प्रश्न, क्या प्रश्न पूछा गया है और उत्तर किस तरह से लिखा जाना चाहिए, हम उस पर चर्चा कर रहे हैं। साथ ही साथ जो प्रश्न अधिकतर परीक्षाओं में पूछे गए हैं, हम उन प्रश्नों पर चर्चा कर रहे हैं। ठीक है, तो तीसरा प्रश्न है, आप कैसे कह सकते हैं, यहाँ पर कह सकते हैं आएगा, आप कैसे कह सकते हैं कि फादर कामिल बुल्के हिंदी से असीम लगाव रखते थे, स्पष्ट कीजिए। तो देखिए, फादर कामिल बुल्के के हिंदी प्रेम का सबसे बड़ा प्रमाण यह है कि उन्होंने सबसे अधिक प्रामाणिक अंग्रेजी हिंदी कोश तैयार किया। ये पंक्ति आपने याद रखनी है कि सबसे अधिक प्रामाणिक अंग्रेजी हिंदी कोश तैयार किया। उन्होंने बाइबल और ब्लू बर्ड नामक नाटक का हिंदी में अनुवाद किया। इससे पहले उन्होंने इलाहाबाद से हिंदी में एमए किया। तत्पश्चात उन्होंने प्रयाग विश्वविद्यालय से रामकथा, उत्पत्ति और विकास विषय पर शोध प्रबंध लिखा। उसके बाद वे सेंट जेवियर्स कॉलेज रांची में हिंदी विभाग के अध्यक्ष बने। वे परिमल नामक संस्था के साथ जुड़े रहे। वे जहाँ तहाँ हिंदी के प्रति प्रेम प्रकट करते थे। उन्होंने हिंदी को राष्ट्रभाषा बनवाने के लिए खूब प्रयत्न किया। तो ये उत्तर इस ढंग से आना चाहिए। चौथा प्रश्न है, लेखक ने फादर बुल्के को मानवीय करुणा की दिव्य चमक क्यों कहा है? अब मानवीय करुणा की दिव्य चमक ही हमारा पाठ है और यही प्रश्न आ जाए तो उत्तर तो पता होना चाहिए ना कि लेखक ने फादर बुल्के को मानवीय करुणा की दिव्य चमक क्यों कहा है। तो देखिए, लेखक ने फादर कामिल बुल्के को मानवीय करुणा की दिव्य चमक कहा है। फादर के मन में सब परिचितों के प्रति सद्भावना और ममता थी।
वे सबके प्रति वात्सल्य भाव रखते थे। वे तरल हृदय थे। वे कभी किसी से कुछ चाहते नहीं थे, बल्कि देते ही देते थे। वे हर दुख में साथी होते थे और सुख में बड़े बुज़ुर्ग की भांति वात्सल्य देते थे। उन्होंने लेखक के पुत्र के मुँह में पहला अन्न भी डाला और उसकी मृत्यु पर सांत्वना भी दी। वास्तव में उनका हृदय सदा दूसरों के स्नेह में पिघला रहता था। उस तरलता की चमक उनके चेहरे पर साफ़ दिखाई देती थी। तो देखिए, ये कुछ चार ये प्रश्न थे और भी प्रश्न हैं। हाँ जी, देखिए पांचवा प्रश्न हमारे समक्ष है स्क्रीन पर। प्रमाणित कीजिए कि फादर भारतीय जनजीवन में रच बस गए थे। ठीक है, तो इसका उत्तर किस ढंग से आप लिखेंगे और क्या होना चाहिए? तो देखिए, फादर भारतीय जनजीवन में कार्य करने आए थे। यहाँ आकर वे पूरी तरह भारतीय हो गए। उन्होंने ईसाई पादरी की तरह केवल अपने धर्म का प्रचार नहीं किया, उन्होंने इस धरती की मूल संस्कृति को समझा, जाना, उस पर मुग्ध हुए, उस पर जीवन लगाया। उन्होंने यहाँ की भाषा को बढ़ाने के लिए जीवन लगा दिया। उनके द्वारा रचित अंग्रेजी हिंदी कोश आज भी सबसे प्रामाणिक ग्रंथ है। तो ये हम बार बार पंक्ति बोल रहे हैं कि उनके द्वारा लिखा गया सबसे प्रामाणिक ग्रंथ कौन सा है? उनके द्वारा रचित अंग्रेजी हिंदी कोश आज भी सबसे प्रामाणिक ग्रंथ है। उन्होंने यहाँ की संस्कृति को कोमल मन से अपनाया, यहाँ के उत्सवों संस्कारों में रुचि ली। उन्होंने रामकथा पर शोध ग्रंथ लिखा। उनके सबसे गहरे मित्र भी भारतीय थे। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि फादर कामिल बुल्के भारतीय जनजीवन में रच बस गए। छठा प्रश्न देखेंगे, लेखक ऐसा क्यों कहता है कि फादर को जहरबाद नहीं, जहरबाद से नहीं मरना चाहिए था?
देखिए, फादर की मृत्यु गैंग्रीन नामक रोग से हुई, ठीक है, ये ये भी याद रखना है कि उनकी मृत्यु किससे, कौन से रोग से हुई थी, गैंग्रीन। तो इसका उत्तर आप लिखेंगे, शुरुआत भी यहीं से करेंगे कि फादर की मृत्यु गैंग्रीन नामक रोग से हुई। इस रोग में शरीर के अंदर एक जहरीला फोड़ा हो जाता है जो बहुत यातना देता है, यातना मतलब कष्ट देता है। लेखक ने फादर के शांत अमृतमय जीवन को देखा था। उन्होंने जीवन भर लोगों को दिया ही दिया था। लोगों को स्नेह, वात्सल्य और करुणा का दान दिया था। ऐसे व्यक्ति की मृत्यु बड़ी शांत होनी चाहिए, इसलिए लेखक ने उनकी यातनामय मृत्यु पर असंतोष प्रकट किया। सातवां प्रश्न है, क्या आप फादर कामिल बुल्के को भारत का रत्न कह सकते हैं? तो इसका सही उत्तर है कि फादर कामिल बुल्के निश्चित रूप से रत्न थे। वे प्रतिभाशाली थे, समर्पित थे, करुणापूर्ण थे, गरिमापूर्ण थे। अब प्रश्न उठता है कि वे भारत के रत्न थे या नहीं? तो निश्चित रूप से वे भारत के रत्न थे। उन्होंने स्वयं को भारत का ही माना और उनका वचन है, अब तो मेरा देश भारत है। वचन मतलब कि उनका कहना था कि अब तो मेरा देश भारत है। वे भारत आने के बाद भारत के होकर जिए, उसके विकास के लिए तिल तिल जले। उन्होंने भारत की संस्कृति का अध्ययन किया, यहाँ की भाषा को समृद्ध किया। वे सचमुच भारत के रत्न थे। तो ये कुछ इस तरह के प्रश्न हैं जो परीक्षाओं में अधिकतर पूछे जाते हैं और ये प्रश्न भी आप कर लेते हैं तो काफ़ी हद तक और भी प्रश्न यदि थोड़ा बहुत भी घुमा फिरा कर आते हैं तो आपको आ जाएँगे आसानी से। अच्छा, एक प्रश्न और ये भी याद रखना है आपने कि फादर कामिल बुल्के कितने समय तक भारत में रहे और कितनी उम्र में हम सभी को छोड़कर विदा हो गए। उन्होंने भारत में कहाँ पर रहकर अपना प्रसिद्ध अंग्रेजी हिंदी कोश तैयार किया था? तो देखिए, फादर कामिल बुल्के सैंतालीस वर्ष तक भारत में रहे, सैंतालीस यानी फोर्टी सेवन, ठीक है। फादर बुल्के फादर कामिल बुल्के 47 यानी सैंतालीस वर्ष तक भारत में रहे। वे तिहत्तर यानी 73 वर्ष का जीवन जीकर इस दुनिया से विदा हो गए। उन्होंने देखो कहाँ कहाँ रहकर अम, अ, काम किया था। सेंट जेवियर्स कॉलेज रांची में रहकर अपना अंग्रेज़ी हिंदी कोश तैयार किया, ठीक है। उन्होंने सेंट जेवियर्स कॉलेज रांची में रहकर अपना अंग्रेज़ी हिंदी कोश तैयार किया, ठीक है। अच्छा, अगर ये प्रश्न कहीं आता है कि हिंदी भाषा के संदर्भ में उनका क्या उल्लेखनीय योगदान था, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे कि हिंदी भाषा के क्षेत्र में उनकी सबसे बड़ी उपलब्धि थी अंग्रेज़ी हिंदी कोश, जो हम बार-बार कई प्रश्नों में हम ये कह चुके हैं, ठीक है। तो हिंदी भाषा के क्षेत्र में उनकी सबसे बड़ी उपलब्धि थी अंग्रेज़ी हिंदी कोश, है ना। उसमें कहीं ये ब्लू वर्ड और ये नहीं लिखने लग जाना आपने। अगर ये प्रश्न आता है कहीं पे, एक नंबर का कभी पठित गद्यांश में आ जाता है, तो उनकी सबसे बड़ी उपलब्धि थी हिंदी भाषा के क्षेत्र में सबसे बड़ी उपलब्धि थी अंग्रेज़ी हिंदी कोश। तो ये कुछ है जो भूलने नहीं है आपने, ठीक है। तो बिल्कुल ध्यान से पढ़िए, रिवीजन कीजिए, जितना अभ्यास करेंगे उतना आएगा। अगले वीडियो में नए पाठ के साथ प्रस्तुत होंगे। Till then bye and thank you.